देश में कोरोना का संक्रमण बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है। पिछले 24 घंटे में कोरोना के एक लाख इकतीस हजार नौ सौ अड़सठ नए मामले सामने आए, जिसके बाद कुल संक्रमित मरीजों की संख्या एक करोड़ तीस लाख साठ हजार पाँच सौ बयालीस तक पहुंची। पिछले 24 घंटों में 780 नई मौतों के बाद कुल मौतों की संख्या एक लाख सड़सठ हजार छह सौ बयालीस हो गई है। देश में सक्रिय मामलों की कुल संख्या नौ लाख नवासी हजार छह सौ आठ है और डिस्चार्ज हुए मरीजों की कुल संख्या एक करोड़ उन्नीस लाख तेरह हजार दो सौ बानवे है। कोरोना के बढ़ते मामले को देखते हुए देश के सबसे बड़े अस्पताल एम्स में ओपीडी सेवा 8 अप्रैल से बंद करने का फरमान जारी करने के बाद अब हर विभाग में होने वाली सर्जरी को बंद करने का फैसला किया गया। शनिवार से एम्स में सभी ऑपरेशन थिएटर बंद हो जाएंगे, केवल इमरजेंसी सेवा चालू रहेगी। इमरजेंसी में अगर किसी को सर्जरी कराने की जरूरत पड़े तो की जाएगी। वहीं सभी रूटीन की सर्जरी अस्थायी तौर पर बंद करने का निर्णय लिया गया। इस संबंध में एम्स के medical superintendent doctor D K Sharma ने एक सर्कुलर जारी किया है। इसमें कहा गया कि अस्पताल की इंफ्रास्ट्रक्चर, मैन पावर और सभी संसाधनों का इस्तेमाल प्राथमिक तौर पर कोरोना के मरीजों से निपटने के लिए ही किया जाएगा और इसीलिए नॉन कोविड एक्टिविटी को धीरे-धीरे कम किया जा रहा है।